Welcome to the channel. जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज का टॉपिक क्या है, आप सभी ने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज हम लोग किस टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो आज का टॉपिक ये है कि आप में से काफ़ी छात्र जो हैं वो ये सोचते हैं कि मैं तैयारी तो कर रहा हूँ, मैं दो साल से तैयारी कर रहा हूँ और मेरी तैयारी हो भी रही है, पर मुझे पता नहीं कि मैं तैयारी जो है वो किस लेवल पे पहुंची है। क्या मैं उस लेवल पे तैयारी पहुंच चुकी है मेरी कि मैं आने वाले एग्ज़ाम में सक्सेस पा जाऊंगा कि नहीं, या मुझे अभी और तैयारी अच्छी तैयारी करने की ज़रूरत है। और मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं तैयारी अच्छी कर रहा हूं कि नहीं, मुझ में कुछ इम्प्रूवमेंट आ रहा है कि नहीं। आपके इन्हीं सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अभी लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और में से काफ़ी सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जो मुझे मैसेज करते हैं कि सर मैं इस टॉपिक के बारे में जानना चाहता हूं, तो मैं उनको बताता हूं कि इस टॉपिक के बारे में मैं पहले ही वीडियो डाल चुका हूं, तो कहते हैं सर मैंने देखा नहीं। उसका रीज़न ये होता है कि आप में से बहुत सारे लोग सब्सक्राइब तो कर लेते हैं लेकिन बेल आइकन पर क्लिक नहीं करते, ताकि अगर आप बेल आइकन पर क्लिक कर लेंगे तो आपको आने वाली कोई भी वीडियोज़ होगी उसकी नोटिफिकेशन अपने आप मिल जाएगी। तो बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक किया करें ताकि कोई भी नई वीडियो आपसे ना छूटे। अब बात करते हैं आज के अपने मेन टॉपिक की कि आप कैसे जानेंगे कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और आपकी तैयारी अगर आप U P P C L J E या U P P C L T G two की तैयारी कर रहे हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी तैयारी अच्छी है या नहीं। इसके कई तरीके से आप इसको जान सकते हैं। सबसे सिंपल तरीका ये है कि आप जो बुक पढ़ रहे हैं, चाहे आप कोई सी भी राइटर की बुक पढ़ रहे हो, हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, आप उसको सबसे सिंपल तरीका है कि आप उसमें जो क्वेश्चन पढ़ रहे हैं आप उसको आंसर को छुपा लीजिए, फिर उसको देखिए कि आप उसमें कितने आंसर सही दे पा रहे हैं। और अगर आप उसमें आंसर सही दे ले रहे हैं और रेगुलर आप इस तरीके से करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी अच्छी हो रही है कि नहीं। अगर आप आंसर दे पा रहे हैं तो उसका मतलब आपकी तो आपके अंदर इम्प्रूवमेंट हो रहा है। और अगर आप आंसर गलत दे रहे हैं या आप आंसर नहीं दे पा रहे हैं, मतलब अभी आपको और थोड़ा तैयारी करने की ज़रूरत है। और सिंपल तरीका आपका दूसरा तरीका है वो ये है कि आप ऑनलाइन मीडियम से आप अपने आप को टेस्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन वेबसाइट्स होती हैं बहुत सारी जहां अलग अलग आपके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं चैप्टर वाइज। तो जो चैप्टर आपको लग रहा है कि इस चैप्टर में आपको आ गया है काफ़ी अच्छा आप करेंगे, तो आप ऑनलाइन जा कर के वो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उसमें आप A B C D option दिया होता है, आप जाके उसमें आंसर करें ताकि आपको पता चलेगा कि आप अगर सही आंसर कर रहे हैं तो इसका मतलब आपके वो टॉपिक आपका तैयार हो गया है। अगर आप नहीं सही आंसर दे पा रहे इसका मतलब अभी आपको थोड़ा और मेहनत करने की ज़रूरत है। और अगला मेथड जो है वो आपका है कि आप अलग अलग टेस्ट सीरीज़ लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट पेपर दें, क्योंकि जब आप टेस्ट देंगे तभी आपको पेपर पता चलेगा कि कैसा आपका प्रिपरेशन है, कैसी प्रिपरेशन है, कैसा आप करेंगे आगे आने वाले एग्ज़ाम में। क्योंकि अगर आप बिना टेस्ट के ही आप ये सोचने लगे कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी है तो ये आप गलत सोच रहे होंगे, क्योंकि उसको टेस्ट करना ज़रूरी है। इसीलिए आप टेस्ट पेपर लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट पेपर, चाहे ऑनलाइन मोड में चाहे ऑफलाइन मोड में, किसी भी माध्यम से आप टेस्ट पेपर लगाएं। अलग अलग कोचिंग से आप टेस्ट पेपर मंगा सकते हैं, डिफरेंट और बाकी ऑनलाइन मोड में भी अलग अलग टेस्ट पेपर्स ऑनलाइन होते हैं जो कि फ्री होते हैं बहुत जगह, बहुत जगह उसकी पेड आपको करना होता है। आपसे इंटरनली आप अपने आप से पूछ सकते हैं कि आपकी प्रिपरेशन कैसी हुई है। आप दो मिनट के लिए आप सोचें कि आप एग्ज़ाम दे रहे हैं और आपके सामने क्वेश्चन पेपर है और आप अपने आप से पूछिए कि क्या आप उस क्वेश्चन पेपर को देने के लिए इस प्रिपरेशन में इसकी प्रिपरेशन आपने इतनी अच्छी की है कि आप इतने अच्छे प्रिपेयर हो गए हैं कि आप वो पेपर दे पाएंगे। अगर आपको अंदर से आपको जवाब आ रहा है कि हाँ मैं इस तरीके से पेपर दे लूँगा, मेरा पेपर अच्छा होगा, मैंने प्रिपरेशन कर ली है, तो इसका मतलब कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस है और आप ज़रूर अच्छा करेंगे। अगर आपको लग रहा है कि नहीं अभी थोड़ा और तैयारी करने की ज़रूरत है तो आप और अच्छी से तैयारी करिए, एक बार और थोड़ा टाइम दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यूज़ और थ्योरी पढ़िए ताकि आपके बेस क्लियर रहे और आने वाले एग्ज़ाम में आपके अच्छी प्रिपरेशन रहे। तो ये थे वो कुछ चंद ट्रिक्स, टॉपिक्स जो कि आपको बताए गए और आप इससे ये पता लगा सकते हैं कि आपकी अच्छी प्रिपरेशन हुई है कि नहीं और जो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो कैसी चल रही है। बाकी अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पे आ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और बाकी आपको एक इन्फॉर्मेशन ये देनी है कि पाँच नवंबर से आप लोग के लिए live classes, paid live classes start हो रही हैं। तो जो लोग भी ऑनलाइन Coaching करना चाहते हैं अपने घर बैठे, वो थोड़ा सा फीस दे करके आप ऑनलाइन Coaching कर सकते हैं, तो उसकी फ़ीस लगेगी और आप पेड करके उसको पाँच तारीख से आप घर बैठे ही क्लास कर सकते हैं। और बाकी जिन लोगों ने study material नहीं लिया है और आप अगर सोच रहे हैं कि study material लेना चाहिए आपको अच्छी तैयारी करने के लिए इंग्लिश और हिंदी दोनों मोड में, तो आप इस नंबर पर कॉल करके study material मंगा सकते हैं। और आप लोग को ये इन्फॉर्मेशन देनी थी कि अब अगली जो टॉपिक होगा वो आपके टी जी टू कंप्यूटर से रिलेटेड होगा और आपको उसमें जो लोग भी कंप्यूटर में कम नंबर पा पा रहे हैं और कंप्यूटर के एग्ज़ाम में आप पास नहीं हो पाते हैं, हर बार आप कोशिश करते हैं, तो आपके लिए अगली वीडियो रहेगी और उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि उसको देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी कंप्यूटर का एग्ज़ाम पास करने में। तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सबको ये इन्फॉर्मेशन पता चल जाए कि अपने आप को कैसे टेस्ट करना है। और मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए electrical vision.